हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel world of investment trade में। आज हम बात करेंगे इंडिया ग्लाइकोल शेयर के बारे में। ये शेयर आज करीब 20% भागा, 20% ये करीब भागा। तो ये क्यों भागा, क्या रीज़न इसके पीछे, क्या न्यूज़ है, क्या करना चाहिए हमें, नहीं करना चाहिए, हम इसके फाइनेंशियल फंडामेंटल सब देखेंगे और आखिरी में हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए नहीं करना चाहिए, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म के लिए क्या है, दोनों देखेंगे। तो सबसे पहले इसके प्राइस की बात करते हैं। आज जब ये ओ देखिए, कल जब क्लोज हुआ था करीब 857 में क्लोज हुआ और ये गैप अप ओपन हुआ। जब ये ओपन हुआ तो 884 में ओपन हुआ ये, और एक इसने एक हाई लगाया 1012 का, मतलब 1012 रुपीज़ का, और ये 992 में क्लोज हुआ ये। तो ये 20% भागा आज ये। तो इसके पीछे का रीज़न जानते हैं, बहुत बड़ा न्यूज़ है। तो ये न्यूज़ सबसे पहले देखते हैं क्या है important news. India Glycol soars 19% as FPI buy stake, INDRA upgrades credit ratings. ठीक है, तो सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि एफपीआई जो फॉरेन इन्वेस्टर है उन्होंने इसमें स्टेक खरीदा है और साथ-साथ एक रेटिंग एजेंसी है आईएनडीआरए करके है, इन्होंने इसका रेटिंग बढ़ाया है। तो आ, वो देखेंगे, डिटेल में देखेंगे इसके बारे में, ठीक है। और एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है, दो चीज़ें एक साथ हुई है। तो एक और इसका ये है कि एक E M international small cap equity fund, एक फंड है, उन्होंने फंड ने ये पॉइंट सिक्स जीरो जो है स्टेक इसमें खरीदा है, वाया बल्क डील है, ठीक है। तो इसके आप थोड़े डिटेल में चलते हैं, डिटेल में जाएंगे थोड़ा आइडिया होगा कि क्या हुआ है इस कंपनी के में। तो क्या हुआ है कि एफपीआई जो फॉरेन इन्वेस्टर है उन्होंने शेयर खरीदा है, ओपन मार्केट से खरीदा है। ओपन मार्केट से खरीदने से बहुत तेजी से भागता है, बल्क डील हुआ है इस कारण से। तो ये तो एक पहला न्यूज़ है। दूसरा मैंने बताया ही है I N D A R A ने उसका रेटिंग जो है बढ़ा दिया। तो रेटिंग पहले क्या था, पहले जो था ये ए माइनस था इसका स्टेबल, और अभी जो है I N D A हो गया स्टेबल, तो माइनस जो हट गया है, मतलब रेटिंग इसका बढ़ाया है इन्होंने, ठीक है। ये सबसे मेन चीज़ है। और उसके अलावा जो है मैंने जो आपको बताया फ्राइडे को जो ये जो एफ पी आई है या फिर international small cap equity fund है, उन्होंने करीब one thousand eight one lakh eighty six thousand nine forty seven जो है शेयर्स खरीदा था। परसेंटेज के टर्म्स में देखेंगे तो point six zero percentage Indian glycol का खरीदा था एट थर्टी रुपीज़ में, और ये बल्क डील एन एस सी से खरीदा बल्क डील में। तो और किसने बेचा ये अभी श्योर नहीं है, डेटा नहीं है इनके पास अभी। तो ये बल्क डील में खरीदा है। तो अभी क्या है, IGL divested 51% of its stakes through issuance of subscription share in previously whole owned subsidiary IGL Specialty Chemical to Switzerland based Clariant International, which resulted in becoming a joint venture in the ratio of 51:49. तो इन्होंने जॉइंट वेंचर भी किया हुआ है आईजीएल ने एक स्विट्जरलैंड बेस्ड क्लाइंट से। तो अभी 51 और 49 का जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न हो गया है, मतलब कि जॉइंट वेंचर। तो आईजीएल के पास 51% है और स्विट्जरलैंड बेस्ड जो है ये कंपनी है इसके साथ उनके पास जो है 49% है। तो इस तरीके से ये जॉइंट वेंचर है। अभी जो है इसका और डिटेल है, ये टेक्निकल डिटेल है, इस टेक्निकल डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा, बहुत ज़्यादा डिटेल है, ये आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हैं, बट वो डिटेल में नहीं जाएंगे। बट इसका जो ओवरऑल जो है, आ, इसका जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छा होने वाला है, ऐसा ओवरऑल दिख रहा है अभी। और आप चाहे तो ये सब डिटेल भी पढ़ सकते हैं, बट मैंने एक फाइनल आपको आ, बताया कि मेन मेन न्यूज़। तो अभी चलिए इसके फाइनेंशियल में चलते हैं। रेवेन्यू के टर्म्स में देखेंगे 2021 में 5427 करोड़ का रेवेन्यू था, उससे पहले जो 3491, तो काफ़ी बड़ा है रेवेन्यू इनका देखिए, और लगातार बढ़ता जा रहा है। नेट प्रॉफिट में देखेंगे 2021 में 130 करोड़, उससे पहले 115, उससे पहले 133, तो लगातार इनके प्रॉफिट बढ़े हैं। अर्निंग पर शेयर देखेंगे 2021 में 42.50, उससे पहले 37, तो अर्निंग पर शेयर भी बढ़ा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न अभी देखते हैं। प्रमोटर के पास जो है 61% इनके शेयर प्लेज थे, तो आप प्लेज देख सकते हैं, पहले 83% थे, 84% प्लेज थे, अभी जो है जून क्वार्टर में देखिए जीरो हो गया, इन्होंने पूरा अनप्लेज कर लिया। तो ये बहुत ही अच्छा न्यूज़ है। तो इसी तेजी से भाग रहा है, बहुत सारी चीज़ें अच्छी हो रही है एक साथ इसकी। एफआई के पास जो है 1.15 का स्टेक है और डीआई के पास जो है करीब 0.25 का स्टेक है, तो ये भी ठीक है, छोटा छोटा अमाउंट रखा हुआ है एफ I D I ने। पब्लिक के पास जो है करीब 38% है, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी ठीक ठाक है। अभी देखिए हमें क्या करना चाहिए, देखिए ये शेयर जो है ठीक ठाक लग रहा है मुझे, आ, आप इसमें ठीक ठाक अमाउंट डाल करके इसे खरीद सकते हैं। दो टाइप के इन्वेस्टर इसमें कर सकते हैं, एक तो long term, short term. Short term वाले क्या कर सकते हैं, इसे खरीद सकते हैं और एक स्टॉप लॉस, एक मैंने एक लेवल बनाया है 770 का एक लेवल है, सपोर्ट लेवल है। आप चाहे तो एक स्टॉप लॉस लगा करके सिक्स एटी के आसपास आप एक स्टॉप लॉस, ये रेंज है एक्चुअल में, ये रेंज है, ये रेंज के आसपास आप एक स्टॉप लॉस लगा करके आप इसे बाई कर सकते हैं शॉर्ट टर्म में, क्योंकि ये ऊपर जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि बड़े लोगों ने इसमें इन्वेस्टमेंट किया है पैसा, तो ये ऊपर जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। और लॉन्ग टर्म वाले भी इसे रख सकते हैं क्योंकि इसके फंडामेंटल फाइनेंशियल ठीक है और बड़े लोग इसमें घुस रहे हैं, एंटर कर रहे हैं, तो लॉन्ग टर्म में भी अच्छा करने वाली है, तो आप चाहे तो इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर भी और शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर भी दोनों कर सकते हैं इसमें।
बट जो शॉर्ट टर्म है वो तो मैंने बता दिया क्या स्टॉप लॉस लगाना है, आप चाहे तो इसको इस, इस रेंज में लगा सकते हैं स्टॉप लॉस। तो ये मेरा एनालिसिस था, मेरी थिंकिंग थी, मेरी सुझाव थी। आप खुद का एनालिसिस करें, खुद का रिसर्च करें, उसके बाद ही कोई पैसा लगाएं, किसी के बोलने पे ना लगाएं। ये एक डिस्क्लेमर है क्योंकि पैसा है आपका और आप प्रॉफिट लॉस आप ही को होगा। खुद का रिसर्च करें, उसके बाद ही लगाएं पैसा। तो आपको ये कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, लाइक डिसलाइक कर सकते हैं और कमेंट में लिख सकते हैं इसका कितना टारगेट आपको लगता है या कितना सपोर्ट लगता है आप, या फिर कुछ और न्यूज़ है आपको लगता है तो आप कमेंट में डाल सकते हैं ताकि दूसरों को भी हेल्प मिल सके। और आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा मेरा एक Telegram Channel है जहाँ पर मैं Free के Intraday Future option Swing trading call देता हूँ, बिल्कुल Free है, आप चाहे तो उसे ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक मैं अपने यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में दे दू-, दे दूंगा। वहाँ पर जो भी कॉल दिए जाते हैं वो केवल education purpose के लिए है। इस तरीके से ये वीडियो मैं ख़त्म करता हूँ। आप यदि इंडिया ग्लाइकोल शेयर में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये शेयर आपके लिए प्रॉफिटेबल रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।